जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रामनवमी का पर्व साल 2024 में कब मनाया जाएगा और इसकी पूजा का shubh muhurat क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे रामनवमी की पूजा विधि और राम जन्म कथा के बारे में। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में रामनवमी के पर्व का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान श्री राम जी की पूजा अर्चना की जाती है। भगवान राम श्री हरि विष्णु जी के सातवें अवतार थे, जिन्होंने धरती पर बुराई और अधर्म का नाश कर धर्म और सत्य की स्थापना की थी। भगवान श्री राम जी का जन्म चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को अयोध्या के राजा दशरथ की पत्नी कौशल्या की कोख से हुआ था। चैत्र शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को ही भगवान राम के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। और इस साल रामनवमी का पर्व 17 अप्रैल 2024 दिन बुधवार को मनाया जाएगा। और नवमी तिथि की शुरुआत 16 अप्रैल 2024 की दोपहर को एक बजकर तेईस मिनट पर हो जाएगी और नवमी तिथि की समाप्ति 17 अप्रैल 2024 की दोपहर को तीन बजकर चौदह मिनट पर होगी। और रामनवमी की पूजा का shubh muhurat सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। इस shubh muhurat की कुल अवधि दो घंटा पैंतीस मिनट की रहेगी। दोस्तों, रामनवमी के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद पूजा स्थल की साफ सफाई करके सभी पूजन सामग्री एक जगह एकत्रित कर लें और अब लकड़ी की चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछा लें और भगवान श्री राम जी की प्रतिमा या राम दरबार की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद राम जी की विधिवत पूजा अर्चना करें, उन्हें फूल माला आदि चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं, अक्षत रोली चंदन आदि अर्पित करें। इस दिन श्री राम जी की मूर्ति को पालने में भी झुलाने का विधान है, क्योंकि इस दिन श्री राम जी का जन्म हुआ था। इसके बाद भगवान श्री राम की पूजा में तुलसी के पत्ते और कमल का फूल भी अवश्य शामिल करें। और इसके बाद भोग में भगवान श्री राम को खीर का भोग लगाएं या पंचामृत, हलवा या दूध आदि का भोग लगाएं। इसके बाद आप रामायण का पाठ करें या राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इसके बाद आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, इस दिन राम मंदिर में जाकर भजन कीर्तन करना चाहिए।
चलिए अब सुनते हैं राम जन्म कथा, जो इस प्रकार है। एक समय की बात है, अयोध्या के महाराज दशरथ ने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ रखा। यज्ञ के लिए राजा दशरथ ने अपनी चतुरंगणी सेना को काले कान वाले घोड़े को छोड़ने का आदेश भेजा। उनकी इच्छा थी कि ये महान यज्ञ में हर कोई शामिल हो, इसीलिए राजा ने सभी ऋषि मुनियों व विद्वान पंडितों को आमंत्रण भेजा। निर्धारित दिन पर महाराज दशरथ अपने दोस्त गुरु वशिष्ठ, ऋंगी ऋषि व अन्य विद्वानों के साथ यज्ञ मंडप में पहुँचे। इसके बाद विधिवत रूप से यज्ञ की शुरुआत हुई। मंत्र उच्चारण और पाठ जैसे सभी विधि विधान के साथ कुछ घंटों में यज्ञ पूरा हुआ। राजा दशरथ ने फिर सभी ब्राह्मणों, विद्वानों और अतिथियों को उपहार में धन और गाय देकर आदरपूर्वक विदा किया। उस यज्ञ में प्रसाद के रूप में खीर बनी थी। उस प्रसाद में पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद था, जिसे खाने के बाद तीनों रानियां गर्भवती हो गईं। कुछ समय बाद चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन राजा दशरथ की पहली पत्नी यानी रानी कौशल्या ने एक बच्चे को जन्म दिया। उस बच्चे के चेहरे में इतनी रौनक थी कि हर कोई देखकर समझ जाता कि ये आम बच्चा नहीं है। इसी तरह राजा की दूसरी पत्नी कैकेयी ने एक पुत्र और तीसरी रानी सुमित्रा ने दो पुत्र को शुभ नक्षत्रों में जन्म दिया। राजा दशरथ का महल और नगर चार पुत्रों के जन्म से खिलखिला उठा। चारों तरफ आनंद और जश्न का माहौल हो गया। इस खुशी को देखकर देवता भी फूल की वर्षा करने लगे। खुशी से झूम रहे राजा दशरथ ने ब्राह्मणों को खूब दान दिया। समय आने पर सबकी मौजूदगी में चारों बालकों का नामकरण किया गया। महर्षि वशिष्ठ ने उनका नाम राम, भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न रखा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।